जय Hind student, welcome back to Naaz Academy Education. उम्मीद है आप लोग सब ठीक होंगे और सेफ होंगे। तो आज हम देखने वाले HINDI sulabhbharti जो कि 8th Class का है और ये हमारे MAHARASHTRA BOARD के सिलेबस का है, राइट। तो HINDI sulabhbharti का ये आठवां है, purn Vishram। इसके लेखक है सत्यकाम विद्यालंकार, ठीक है। तो आज आपको इस जो ये purn Vishram है, ये तो आपका पार्ट ही है, राइट। तो आपके इस पार्ट के अंदर जितने भी क्वेश्चन आपसे किए गए हम सबके आंसर आपको बताएंगे, ठीक है। बस आपको video को एंड तक देखना है और मेरा एक काम करना है, चैनल को SUBSCRIBE करना, video को SHARE करना है और अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते Question ANSWER। सूचना के अनुसार कृत्य करो। पहला है संजाल पूर्ण करो। गैरेज की सूची में लिखी हुई चीज़ें, तो आपको इसका आंसर मैं बताती हूँ। चारों बॉक्सेस में लिखने हैं आपको, चारों। फर्स्ट बॉक्स में लिखेंगे मोटर में हवा भरने की पिचकारी, दूसरे में लिखेंगे ट्यूबवेल, तीसरे में लिखेंगे रबर सॉल्यूशन और चौथे में लिखेंगे एक गैलन इंजन ऑयल, ठीक है। तो ये आंसर आपको चारों बॉक्सेस में ये चारों लिख देना है, ठीक है। आप ना हमेशा जब भी मेरी वीडियोस देखती तो पेन और नोटबुक लेकर बैठा करो जो आपकी हिंदी की है फेयर वाली, ठीक है। और आपको जो बताती हूँ मैं आप उस टाइम ही वो लिख लिया करो ताकि भूले ना, ओके। तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है प्रवाह तालिका पूर्ण करो। जुहू जाते वक्त साथ में ली गई वस्तुएं, तो आपको यहाँ पर लिखनी है जो जुहू जाते वक्त जो भी चीज़ें साथ में लिए थे, ठीक है। तो उसका आंसर मैं आपको बताती हूँ। चार बॉक्सेस यहाँ पर भी आपको दिए गए हैं, मैं एक एक करके सारे आंसर आपको बता रही हूँ। तो पहले बॉक्स में लिखेंगे समाचार पत्र, गुलबंद व बेदिंग सूट, ठीक है। और दूसरे में लिखेंगे नोट पेपर, लिफाफे, राइटिंग पैड और चिट्ठियाँ। और तीसरे बॉक्स में लिखेंगे बिजली के बिल और बीमा के नोटिस। और चौथे में धूप का चश्मा, छतरी, धूप से बचने की क्रीम, कैंची, ब्रश, नया अखबार, समालोचना की तीन किताबें और कविता की कई कतरनें, ठीक है। तो ये चारों आपको लिख लेना है चारों बॉक्सेस में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है लिखो। अब क्या लिखना है, पर्यायवाची शब्द आपको लिखना है। पर्यायवाची शब्द का मतलब होता है समानार्थी शब्द, ठीक है, जो आप लोग सुने होंगे। ऐनक, रात, अखबार और घर। ऐनक के दो पर्यायवाची शब्द लिखने, रात के तीन, अखबार के दो और घर के तीन पर्यायवाची शब्द लिखने, ठीक है। तो हम आंसर आपको एक करके बता रहे हैं, ठीक है। तो पहले यहाँ पर दिया गया है ऐनक, तो ऐनक का पहला पर्यायवाची शब्द यहाँ पे लिखेंगे चश्मा और दूसरा लिखेंगे उपनेत्र, ठीक है। पहला चश्मा और दूसरा उपनेत्र, ठीक है। दो लिखने थे, दोनों लिख लीजिए यहाँ पर। दूसरा यहाँ पे दिया गया है रात। रात का आपको पर्यायवाची शब्द लिखना है, तो पहला लिखेंगे रात्रि, दूसरा लिखेंगे रजनी और तीसरा लिखेंगे निशा, ठीक है। ये लिख लेने हैं आपको।
तीसरा दिया गया अखबार। अखबार के भी दो लिखने हैं तो पहला लिखेंगे आप लोग यहाँ पर समाचार पत्र और दूसरा लिखेंगे दैनिक, ठीक है। चौथा आपको यहाँ पर दिया गया है घर, तो घर का पहला लिखेंगे सदन, दूसरे में लिखेंगे गृह और तीसरे में लिखेंगे निवास, ठीक है। तो ये तीनों पर्यायवाची शब्द घर का लिख लीजिए आप लोग। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया गया है भाषा बिंदु, यानी कि ग्रामर सेक्शन से रिलेटेड, ठीक है, यानी ग्रामर से ही रिलेटेड आपको क्वेश्चन किए गए हैं। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित समुच्चरित भिन्नार्थक हिंदी शब्दों के अर्थ लिखो तथा उनके शब्दों को अलग अलग पूर्ण वाक्यों में प्रयोग करो। चलिए हम इन सबको करते हैं और इसका आंसर आपको बताते हैं। पहला यहाँ पे दिया गया है हार, तो हार का पहले आप लिखेंगे पराजय और आभूषण, ठीक है। ये नहीं लिखना, ये इंग्लिश में मैं सॉल्यूशन लिख के रखी हूँ यहाँ पे, ठीक है, इसको कट कर दिया मैंने। हार का उसके सामने लिखेंगे पराजय और आभूषण, ठीक है, और वाक्य बनाएंगे। पहला वाक्य लिखेंगे युद्ध में शत्रु सेना की पराजय हुई, और दूसरा वाक्य लिखेंगे आभूषण पर रानी के आभूषण बहुत सुंदर थे। आभूषण का मतलब पता है क्या होता है? ज्वेलरी, जेवर, जेवर, सॉरी हाँ जेवर होता है एक्चुअली में, लेकिन जोकिंग के लिए जेवर बोला था, ठीक है, आप लोग हंसे भी होंगे I know, जेवर होता है, ठीक है, तो वही ज्वेलरी, उसी को आभूषण बोलते हैं, एकदम प्योर हिंदी जो होता है उसमें, ठीक है। नेक्स्ट आपको दिया गया है आ, वार, अब इसका देखेंगे। दूसरा दिया गया आपको वार, तो वार का लिखेंगे दिन और प्रहार, ठीक है। क्या लिखोगे? समो समुच्चरित भिन्नार्थक, ठीक है, शब्द। आपको ये, रुको मैं आपको एंडिंग में ना फॉर्मेट बताऊंगी कैसे लिखना है आपको, ठीक है। हिंदी, सॉरी हिंदी बोल रही हूँ, दिन और प्रहार लिखेंगे वार का, और वाक्य लिखेंगे, पहला वाक्य लिखेंगे दिन पर, आज का दिन बहुत अच्छा है, और दूसरा शिवाजी महाराज ने शत्रुओं पर निडरता से प्रहार किया। चलो पहले मैं आपको समझा देती हूँ लिखना कैसे, वरना आप लोग कंफ्यूज रहोगे एंडिंग तक। पहले बता ही देती हूँ। आपको दो कॉलम बनाने, ठीक है, हो गया। और एक में ना आप लिखोगे यहाँ पे शब्द, ठीक है, और यहाँ पे लिखोगे समुच्चरित भिन्नार्थक शब्द जो लिखा है वो लिखोगे। और उसके बाद यहाँ पे जो गलत जगह पे कॉलम बना डाली, ये जो है ये इसको पहले बॉक्स में लिख देना है, ठीक है। और दूसरे बॉक्स में जो ये बताते जा रही हूँ ना, हार का तो उसके सामने उसका आंसर, वार का उसके सामने उसका आंसर, ठीक है। वार का जैसे बताया है दिन प्रहार, तो वार तो यहाँ पे इस कॉलम में आ जाएगा और दिन और प्रहार इस कॉलम में यहाँ पे लिख देना कॉमा डालकर, ठीक है। और उसके बाद आपको इसके वाक्य इस तरह बनाते बता कर देना है, ठीक है। होप आपको समझा होगा, अगर नहीं समझा होगा तो बैक करके एक दो बार सुन लीजिएगा, समझ में आ जाएगा। ओके, नेक्स्ट है हल। तीसरा दिया था हल, हल का लिखेंगे समाधान और खेत जोतने का यंत्र, ठीक है। और वाक्य लिखेंगे राजू ने मेरी समस्या का समाधान किया, और दूसरा वाक्य है पिताजी खेत जोतने का यंत्र खरीद लाए। नेक्स्ट है सीना।
तो यहाँ पर दिया गया था सीना तो सीना का मतलब होता है सिलाई और छाती दोनों भी, ठीक है? और वाक्य लिखेंगे, पहला है, रमा ने छुट्टियों में सिलाई सीखी और दूसरा वाक्य लिखेंगे अंगद की छाती में दर्द हो रहा था, ठीक है? नेक्स्ट देखते हैं, जवार। जवार का मीनिंग है, पहले यहाँ पर आपको अनाज और समुद्र के जल के ऊपर उठना, ठीक है? और वाक्य लिखेंगे, किसी अनाज उगता है कि सॉरी किसान अनाज उगाता है, मुँह से कुछ भी निकल रहा है फ़िलहाल अभी, मेरी तबीयत सोचो इतनी ख़राब है, फिर भी बना रही हूँ आप लोग के लिए वीडियो। देखो यहाँ पे पहला वाक्य लिखोगे, किसान अनाज उगाता है और दूसरा है वर्षा के मौसम में समुद्र का जल ऊपर उठने लगता है, ठीक है? सो आप लोग लिख लीजिए। अब आखिरी बचता है सुमन। आखिरी यहाँ पे सुमन बचा था, सुमन का आएगा फूल और विचारवान, ठीक है? वाक्य लिखेंगे, बगीचे में फूल खिले हैं और दूसरा है पुरानी पीढ़ी बहुत विचारवान थी, ठीक है? तो देखो यहाँ पे जितने भी आपको दिए गए थे समुच्चरित भिन्नार्थक शब्द लिखने थे आपको, जो शब्द आपको दिए गए थे हमने उनको बना दिए और समुच मतलब इन शब्दों के हमने समुच्चारित भिन्नार्थक शब्द लिखे और उन वाक्य उन्हीं शब्दों को हमने उनके वाक्यों में प्रयोग कर दिया, ठीक है? तो आपको आंसर मिल गया सबका, ठीक है? अब आते हैं आपका अगला क्वेश्चन है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया था उपयोजित लेखन से, ठीक है? क्वेश्चन क्या है कि कोई साप्ताहिक पत्र पत्रिका अनियमित रूप में प्राप्त होने के विरोध में शिकायत करते हुए संपादक संपादक को निम्न निम्न रूप निम्न प्रारूप में पत्र लिखो। ये आपको पत्र लिखना है, ठीक है? तो यहाँ पे आपको ऑलरेडी फॉर्मेट बताया गया है कैसे लिखना है। यहाँ पे दिनांक देना है, विषय, संदर्भ, महोदय महोदय तो आप बोलते ही हो। यहाँ पे विषय यानी आपके टॉपिक क्या है, किस वजह से पत्र लिख रहे हो, वो मेन टॉपिक लिखना रहता है, ठीक है? तो मैं डायरेक्टली आपको पत्र दिखा रही हूँ, लिखा हुआ, बना बनाया हुआ। आपको बस क्या करना है, अपनी आंखों से कॉपी करना है और हाथ से उसको पेस्ट कर देना है, ठीक है? चलिए आंसर बताती हूँ। एक्चुअली में दो स्लाइड है, आपको मैं दो दो करके दिखा देती हूँ एक करके। पहले लिखेंगे आप यहाँ पर 21 जून 2019, प्रति परिणय पत्रिका संपादक एमजे रोड मुंबई। विषय में डालेंगे साप्ताहिक पत्रिका अनियमित रूप से प्राप्त होने के विरोध में शिकायत। महोदय, मैं तारक शर्मा अपनी साप्ताहिक पत्र पत्रिका की ग्राहक हूँ। पिछले कुछ सप्ताहों से मुझे आपकी साप्ताहिक पत्रिका अनियमित रूप से प्राप्त हो रही है। मेरे साथ साथ घर के और सदस्य भी इस पत्रिका को पढ़ने के आदी हैं, परंतु पत्रिका अनियमित रूप से प्राप्त होने के कारण हमें हम सभी उसे पढ़ नहीं पा रहे। आपकी इस लापरवाही से हमें बहुत निराशा हुई। कृपया आप पत्रिका समय पर उपलब्ध कराने की कोशिश करें। आशा है आप मेरी समस्या की गंभीरता को समझते हुए उसका समाधान जल्द ही करेंगे। धन्यवाद। भव भवदीया तारक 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 शर्मा, फिर यहाँ पे दिया गया four D women apartment Dadar Mumbai, Tarak at the rate X Y Z dot com. ठीक है, यह इसका ईमेल है। तो देखो आपको मैं पूरा पत्र बता दी हूँ। अब आपको एक चीज़ दिखाऊँगी। देखो आप इसको फॉर्मेट को ध्यान से देखो। यहाँ पे दिनांक प्रति दिया गया था, आपको दिनांक लिखना था, फिर क्या विषय है वो बताना था, जो मेन आपको बताना था, नाम, पता और ईमेल आईडी मेन यहाँ पे आपको फॉर्मेट दिया गया था, राइट। और जो मैंने आपको बताया है, पहले ये स्लाइड आप लोग लिखेंगे, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर उसके बाद एक और ये स्लाइड लिखना है, ठीक है, यहाँ पर ये वाला दूसरा स्लाइड यहाँ से है, नीचे से, ठीक है, तो इसके आपका पत्र कंप्लीट हो जाएगा, ओके। तो मैंने आपको पत्र बता दी, अब लिखेंगे मैंने समझा इसका आंसर। मैंने समझा में पता है आपको क्या लिखना रहता है। मैंने समझा में आपने जो भी पार्ट में जो भी चीज़ पढ़ा हो ना, वो आपने उस पूरे पार्ट में क्या समझा है उसको आपको समरी करके बताना रहता है, है ना। समरी राइटिंग आप इंग्लिश में पढ़ते होंगे, वही करना रहता है। मैंने समझा में आपको वही लिखना रहता है, ठीक है। तो मैं आपको इसका आंसर बता रही हूँ, मैंने समझा का, आप लोग वहाँ लिख लीजिएगा। व्यक्ति को अपने व्यस्त जीवन में विश्राम करने का बिल्कुल मौका नहीं मिलता। यदि मौका मिल भी जाए तो वह घरेलू कारणों से उसका लाभ नहीं उठा पाता। अतः हमें सैर पर जाने से पहले आवश्यक चीज़ों की सूची बनानी चाहिए और पूर्ण व्यवस्था के साथ सैर पर जाना चाहिए। इससे हम बिना चिंता के विश्राम तथा सैर सैर का आनंद उठा सकते हैं। देखो यहाँ पे आपको एक चीज़ समझाई गई है कि हमारी जो डेली लाइफ है उसमें हर इंसान हमेशा व्यस्त रहता है, विश्राम यानी उसको आराम करने का मौका ही नहीं मिलता। अगर मिलता भी बेचारा संडे को तो आप नॉर्मली अपने घर का एग्जाम्पल देख लो, जो आपकी मम्मी है फिर भी पापा को काम पे लगा देती है ना, घर में ही। <laughs> बेचारे वहाँ पे भी परेशान, ऑफिस में तो रहते ही रहते, घर में भी, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे बोला गया है कि मिलता भी है ना घर पे, अगर उनको छुट्टी मिल भी जाए तो घर में किसी कारण की वजह से उनको उसका फ़ायदा उठा नहीं पाते। लाभ का मतलब होता है फ़ायदा। तो इसीलिए यहाँ पे बोला है कि अगर हम सैर पर जाते हैं और सारी चीज़ लेकर जाते हैं, जैसे कि पहले सूची बना लीजिए उसकी क्या क्या लेके जाना है आपको, आप पूर्ण यानी जितनी भी सारी व्यवस्था करके आप जाते हो सैर पर, तो आप आराम भी कर पाओगे अच्छे से और सैर का मज़ा भी ले पाओगे, आनंद भी उठा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपके इस लेसन का, इस पार्ट का दी एंड होता है, मतलब Question ANSWER का दी एंड होता है, ठीक है। आप लोग लिख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट video में, बाय एंड TAKE CARE. और हाँ, जाते जाते रेड वाला जो बटन है ना सब्सक्राइब का, उसको क्लिक करो, video को SHARE करो, लाइक करो, कमेंट करो, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, वहाँ आपकी हेल्प के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोज़ अवेलेबल है, ठीक है। ग्रामर की वीडियो स्पेशली वहाँ पे अवेलेबल है। Okay, bye and take care. Okay, और कोई डाउट है तो आप कमेंट में लिखकर बता सकते हो।